इसको जरा ध्यान से समझो तो 90% से ज्यादा बच्चे को इसमें दिक्कत ही दिक्कत है। और JEE हो या NEET, अगर तुम चाहते हो सवाल यूं बने तो कॉन्सेप्ट तो समझना पड़ेगा। और कॉन्सेप्ट की अगर फील आ गई तो तब तो दिमाग भी चलता है। तो मैं तुमको दिमाग चलाना सिखाऊंगा अभी। यस, कार चलाना जानते हो? कार की सवारी किए हो? कार की जब ड्राइविंग करोगे तो उसमें होता है एक एक्सेलरेटर और एक होता है ब्रेक, और भी चीज होती है भाई। अब एक बात बताओ, कार की स्पीड बढ़ाना हो तो क्या करोगे? क्या करोगे? एक्सेलरेटर पर पैर रखोगे और उसको दबाओगे तो कार की स्पीड से बढ़ जाएगी। और चलती हुई कार का स्पीड घटाना हो तो क्या करोगे? ब्रेक लगाओगे। क्या करोगे? ब्रेक लगाओगे या एक्सेलरेटर देना बंद कर दोगे। यस, अब समझो, जब सवाल में बोले कि वेलोसिटी इंक्रीजिंग है, क्या बोले? वेलोसिटी इंक्रीजिंग है, तो क्या समझोगे? समझोगे एक्सेलरेशन पॉजिटिव। क्या समझोगे? Acceleration positive. एक्सेलरेशन को ए से डिनोट करते हैं। क्लियर? और बोले कि we decreasing यानी वेलोसिटी डिक्रीजिंग कर रहा है, तो क्या समझोगे? समझेंगे एक्सेलरेशन निगेटिव है। यस, यानी एक्सेलरेशन निगेटिव होने का मतलब को हम लोग बोलते हैं रिटार्डेशन। क्या बोलते हैं? रिटार्डेशन। और उसी का दूसरा नाम है डिसलरेशन। क्लियर? और अगर वेलोसिटी कांस्टेंट होता, अगर वेलोसिटी होगा कांस्टेंट तो समझेंगे ए बराबर जीरो है, यानी ना तो ब्रेक लगाए ना तो एक्सेलरेटर दिए। यस, v बराबर कांस्टेंट मतलब एक्सेलरेशन बराबर जीरो समझना है। यानी कुल मिला के मुझको यह समझ में आया कि एक्सेलरेशन का काम वेलोसिटी बढ़ाना, यस, और रिटार्डेशन का काम वेलोसिटी घटाना। यस। अच्छा एक बात बताओ कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन कैसा रहेगा तो वेलोसिटी बढ़ेगा? समझो इसको। जैसे देखो, इधर अगर वेलोसिटी है और उधर ही अगर एक्सेलरेशन हो जाए तो समझना कि वेलोसिटी बढ़ेगा। क्या होगा? वेलोसिटी बढ़ेगा।
यानी मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा उसका। और जिधर वेलोसिटी है उसके अपोजिट में अगर एक्सेलरेशन हो जाए तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होगा, घटेगा, यानी स्पीड घटेगा, या यूँ कह सकते हो कि वेलोसिटी घटेगा, ये भी कह सकते हो। थोड़ा थोड़ा फील आया क्या? फील? यस। अब एक और शानदार कॉन्सेप्ट को समझो ध्यान से। सीट में 18 नंबर का सवाल है, कह रहा है व्हाट डज ये एंड ये रिप्रेजेंट, ये क्या रिप्रेजेंट करता है और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये समझाना है। यस, एक बात बताओ, डीवी बाय dt को हम लोग क्या बोलते हैं? डीवी बाय dt को क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो ये क्या हो गया? ये यस, ये हुआ, क्या हुआ? ये हुआ क्या बताओ? मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन। अब तो समझ में आ गया होगा, यानी एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड को बताता है। अब रहा बात ये क्या बताता है, ये ये तो ये बताता है स्पीड को। ये किसको बताता है? स्पीड को। और ये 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 लग गया, हम्म, तो ये हुआ rate of change of speed. क्या कहेंगे इसको? Rate of change of speed, ये कहेंगे इसको। क्लियर है? इसको और भी आगे डिटेल में समझाऊँगा, अब तक, अभी तक के लिए ये काफी है। यानी स्पीड का रेट ऑफ चेंज है, rate of change of speed, rate of change of speed है, और ये क्या है? एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड है। क्लियर? अब आगे देखो, यस, अब इसको हम लोग ध्यान से समझेंगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। लिखा हुआ है वेलोसिटी चेंज, यानी अब हम लोग ये सीखेंगे कि वेलोसिटी चेंज कब कब हो सकता है। बस एक बात बताओ, वेलोसिटी स्केलर क्वांटिटी है कि वेक्टर क्वांटिटी? कैसा क्वांटिटी है? वेक्टर। यानी ये जो है कैसा क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। और जैसा कि पता है कि हर वेक्टर क्वांटिटी में क्या-क्या होता है, एक होता है मैग्नीट्यूड और दूसरा होता है डायरेक्शन।
यानी वेलोसिटी को चेंज कराने के लिए वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को भी बदलना पड़ेगा और वेलोसिटी के डायरेक्शन को भी बदलना पड़ेगा, या दोनों में से किसी एक को बदलना पड़ेगा या दोनों को बदलना पड़ेगा। क्लियर है? यानी वेलोसिटी चेंज तभी होगा या तो उसका मैग्नीट्यूड बदले या उसका डायरेक्शन चेंज करे या दोनों चेंज करे। क्लियर? तो सबसे पहले देखेंगे कि मैग्नीट्यूड कब चेंज करेगा, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कब चेंज करेगा, ये समझते हैं। यानी तीन तरह से इसको समझेंगे, ध्यान से देखना। पहला है कि जब भी पैरेलल टू ए हो जाए, पैरेलल या एंटी पैरेलल ए हो जाए, तब होगा क्या। जैसे इधर है मेरा v, जिधर है v उधरे एक्सेलरेशन हो जाए तो क्या होगा, डायरेक्शन चेंज करेगा क्या, डायरेक्शन चेंज करेगा क्या, या जिधर भी है उसका अपोजिट में एक्सेलरेशन हो। तो इसका मतलब हुआ कि जब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन वेलोसिटी की तरफ होगा तो वेलोसिटी का सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चेंज करेगा। समझा कितने बात? Only magnitude, only magnitude of velocity changes. कब? कब? जब वेलोसिटी एक्सेलरेशन के पैरेलल हो, यानी एक्सेलरेशन वेलोसिटी के पैरेलल होगा तो सिर्फ और सिर्फ वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज करेगा। क्लियर है? अब रही बात डायरेक्शन कब चेंज करेगा, समझो ध्यान से। देखो यहां पर एक सर्किल बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? सर्किल। एक बात तो तुमको पता होगा, मान लेते हैं कि पार्टिकल यहां पर है जब, तो वेलोसिटी टेंजेंट की तरफ होता है, अगर सर्कुलर पाथ पे पार्टिकल जा रही है तो वेलोसिटी इधर है मान लेते हैं, यहां पर जब था, और जब यहां पर होगा तो वेलोसिटी किधर होगा, इधर हो जाएगा। समझना ध्यान से। तो क्या हो रहा है वेलोसिटी का, वेलोसिटी का क्या हो रहा है, वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज कर रहा है। नहीं, क्या हो रहा है, वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है। कैसे? यहां इधर है, यहां इधर है, यहां इधर है, यहां इधर है, चेंज कर रहा है ना। यस। एक बात जान लो, आगे जाके सीखोगे, कहता है कि जब एक्सेलरेशन परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी होगा तब ये सिचुएशन होता है। यानी एक्सेलरेशन किधर होगा? इधर 90 डिग्री। किधर होगा एक्सेलरेशन? सेंटर के तरफ। याद रखना, जब एक्सेलरेशन वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा तो वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करेगा, यानी एक्सेलरेशन परपेंडिकुलर टू भी वेलोसिटी के डायरेक्शन को चेंज करेगा। फिर से समझो, जब एक्सेलरेशन वेलोसिटी के तरफ होगा तो समझेंगे कि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड खाली बदलेगा, और जब वेलोसिटी का परपेंडिकुलर में एक्सेलरेशन हो तो वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज करेगा ओनली। इसमें क्या होगा? ओनली क्या चेंज? ओनली डायरेक्शन चेंजेज, याद रखना, ओनली डायरेक्शन चेंजेज। लेकिन दोनों बदलना होगा तब तीसरा सिचुएशन देखो, यानी भी अगर इधर है, भी अगर इधर है और ए इधर है और दोनों के बीच में एंगल थीटा है, यानी when V makes, when A makes an angle theta with V, तो क्या होगा समझो, ध्यान से समझना। जैसे ये मेरा V है, दिमाग लगा के समझो, और ये मेरा A है, A है, और दोनों के बीच में एंगल मान लेते हैं थीटा है, तो A का कंपोनेंट, एक कंपोनेंट इधर आएगा, आएगा इधर, एक कंपोनेंट इधर आएगा, वो होगा A cos theta, और दूसरा कंपोनेंट इधर होगा, वो क्या होगा? A sin theta. यानी ये ए को ही दो भाग में कर दिए ना, तो ए को काट दिए, यानी ए का एक कंपोनेंट हो गया ए कॉस थीटा और दूसरा कंपोनेंट हो गया ए साइन थीटा। अब मुझे तुम बताओगे कि इसका काम क्या है। अब ये ए कॉस थीटा जो ए का कंपोनेंट भी के तरफ है वो क्या करेगा? वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को बढ़ाएगा। हम्म, यानी ए कॉस थीटा क्या है? वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को बढ़ा रहा है, और ये ए साइन थीटा क्या होगा? वेलोसिटी के डायरेक्शन को चेंज करेगा। यस, यानी ऐसे सिचुएशन में यानी ए अगर वेलोसिटी कुछ से कुछ एंगल बनाएगा तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड भी चेंज करेगा और वेलोसिटी का डायरेक्शन भी। मजा आ रहा है? यस। तो ए कॉस थीटा क्या करेगा? वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को बढ़ाएगा, और ए साइन थीटा वेलोसिटी के डायरेक्शन को चेंज करेगा। तो ए कॉस थीटा यहां क्या है जरा समझते हैं। यस, ठीक से समझोगे, फिर से लिख देता हूं। ये था भी, और ये था ए, और दोनों के बीच का एंगल है थीटा। तो पढ़े हो कभी ए डॉट भी बराबर होगा ए भी कॉस थीटा, यानी यहां से ए कॉस थीटा का मान निकाल लो बाहर। ए कॉस थीटा बराबर क्या होगा, ए कॉस थीटा बराबर A dot V by V. तो इसको क्या बोलेंगे ए कॉस थीटा को, ए कॉस थीटा यहां क्या है, ये है ए कॉस थीटा और इधर ए साइन थीटा। और इसको काट क्यों दिए भाई, क्योंकि इसी का ना दो पार्ट कर दिए हम लोग, इसलिए इसको काट दिए। तो ए कॉस थीटा है नहीं, हम्म, यानी कंपोनेंट, कंपोनेंट ऑफ, याद होगा वेक्टर में A along, component of A along V बराबर याद है A dot V by V. हम्म, क्या इसी को हम लोग बोल सकते हैं rate of change of speed कह सकते हैं, नहीं यानी इसको ऐसे कह सकते हो D V by D T कहेंगे नहीं, स्पीड ये हुआ उसका रेट ऑफ चेंज हुआ। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया अच्छा से ना, पूरा अच्छा से। अब क्या करोगे, कुछ सवाल बना के देखो, एकदम मस्त वाली फीलिंग्स आएगी। यस, तो देखो अगला सवाल, ये सवाल कह रहा है कि भी दिया हुआ है, ये, ये है भी और ये है ये, दोनों अलग अलग है ना, तो मान लेते हैं इधर होगा भी और इधर है ए, और दोनों के बीच में एंगल है थीटा। याद रखना इस तरह का सवाल किसी से पूछ के देखना, पांच साल से तैयारी कर रहा होगा नीट का, नहीं बना पाएगा, चैलेंज है। बना के तो कभी-कभी टेस्ट करना चाहिए अगल बगल का, तब पता चलेगा कि तुम कहां पढ़ रहे हो। यस, कह रहा है कि rate of change of speed, क्या निकालना है, rate of change of speed. इसका मतलब एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो भी के डायरेक्शन में रहेगा वही ना वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को बढ़ाएगा। यस, और एक्सेलरेशन तो होता है rate of change of velocity, यानी यहाँ rate of change of speed हो जाएगा। क्लियर है? यस यस यस, यानी rate of change of speed बराबर rate of change of speed. समझना ठीक से, rate of change of speed का मतलब हुआ ये, पहले समझना, स्पीड हुआ ये नहीं, अब बटा डी टी, ये हुआ rate of change, change of speed. तो इसका मतलब हुआ component of A along V, याद रखना। इसका मतलब क्या हुआ, component of A along V, A dot V by V. अब तो कुछ कहने का जरूरत ही नहीं तुमको, नहीं। यहाँ ए कॉस थीटा था और यहाँ ए साइन थीटा था, और ये ये यू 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 हो गया, यही ना है A dot V by V, काम हो गया ना। आता है कि नहीं डॉट प्रोडक्ट करने, थ्री इंटू वन बराबर थ्री, फोर इंटू वन बराबर फोर। अब v का मैग्नीट्यूड थ्री स्क्वायर अब प्लस फोर स्क्वायर, ऐसे रूट हो जाएगा। इसका मतलब हुआ seven by five metre per second. मजा आया, मजा, यस आया। अगला सवाल बना के तो दिखाओ। ये सवाल है भी बराबर दिया हुआ है, find rate of change of speed. क्या कर रहा है, find rate of change of speed. ये संजोग से उसके तुलना में थोड़ा सा आसान हो सकता है, इसको दूसरे एंगल से भी सोच सकते हैं। पहले दूसरा एंगल ही ले लूं कि पहला एंगल। पहले हम लोग जो कॉन्सेप्ट सीखे ना, पहले वो समझ लेते हैं, उसके बाद एक और टेक्निक है उसको भी समझेंगे, ठीक है। तो पहले तो मेरा क्या है, v बराबर, v बराबर है T I plus T square J, सही है। तो a बराबर क्या होगा भैया, a बराबर, a बराबर क्या होगा बच्चे, a बराबर dv बटा dt आता है। इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या होगा, वन होगा, वन आई, और इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो टू टी हो जाएगा जे। तो rate of change of speed तो डायरेक्ट भी लिख सकते हो, rate of change of speed, rate of change of speed यानी component of, component of A along V, यानी A dot V by V. पहले कॉन्सेप्ट बता चुके हैं, टेंशन में नहीं आना है। ए डॉट भी कर दो धर धर, A dot V, A dot V, one into T बराबर टी, बहुत बढ़िया। इससे करो करोगे प्लस टू टी क्यूब और डिवाइडेड बाय we का मैग्नीट्यूड यानी T square plus T square का मैग्नीट्यूड। हम्म, ऊपर में आया टी कॉमन ले लो, one plus टू टी स्क्वायर। इसमें देखो, इसमें भी मेरा टी स्क्वायर कॉमन लो, टी स्क्वायर कॉमन लेके बाहर लाओगे तो टी आ जाएगा इधर, यहां बच जाएगा वन और यहां बच जाएगा प्लस टी स्क्वायर, और ये कट गया। ये हो गया मेरा आंसर। ये तो हुआ एक मेथड, इसका दूसरा मेथड भी है, देखना चाहोगे? देखो, v बराबर T I plus T square J है, ये मेरा वेलोसिटी है। स्पीड समझते हो क्या होगा? स्पीड बराबर होगा इसका स्क्वायर कर दो अब प्लस इसका स्क्वायर कर दो और रूट कर दो, ये बड़ा हो गया मेरा स्पीड। और सवाल में बोल रहा था क्या? Rate of change of speed. क्या बोल रहा था? Rate of change of speed. तो यही ना हुआ rate of change of speed. क्या हुआ? Rate of change of speed, यानी इसको डिफरेंशिएट करना है। क्या करना है? डिफरेंशिएट। यहां लिया टी स्क्वायर नहीं, और यहां लिया टी पे पावर फोर का लिया रूट। डिफरेंशिएट करने आता है क्या? इसको u मान लो, u root के अंदर जो है ना उसको मान लो u। तो रूट u का डिफरेंशिएशन क्या होता है? One by two root u, one by two root u into d u बटा डी टी। यस, तो डी यू बटा डी टी करो तो क्या होगा? टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी, इसका हो जाएगा फोर टी पे पावर थ्री। यस, ये और ये बराबर आ जाएगा तुमको। देखो यहां से दो कॉमन लेके कट जाएगा, यहां कर दें, कर देता हूं। यहां से दो कॉमन लोगे कट जाएगा, तो यहां क्या बचेगा? टी कॉमन ले लो, यहां टू टी कॉमन ले लो। चलो टू टी यहां से कॉमन लोगे तो यहां क्या बच जाएगा? One plus two T common ले लिए तो टू टी स्क्वायर बचेगा, टू टी स्क्वायर बचेगा ऊपर में। अब नीचे में देखो टू तो टू है, अब देखो टी स्क्वायर कॉमन ले लो, इसमें टी स्क्वायर कॉमन ले लोगे और वो बाहर आएगा तो टी बन जाएगा। यस, तो टी स्क्वायर कॉमन लिए हो और टी स्क्वायर जब बाहर आया तो टी बन गया, यहाँ बच गया वन, यहाँ होगा T square, one plus T square और टू टी टू टी कैंसिल।
वाओ, मजा आ गया। दो दो मेथड हमने सीखा, यानी एक सवाल को कई तरह से सोचा जा सकता है। ये सब मैं तुमको क्यों बता रहा हूं, मैं चाहता हूं कि अगर कॉन्सेप्ट तुमको ठीक ठीक समझ में आ जाएगा तो JEE हो या नीट, सवाल को एक बार जब छू दोगे ना तो निगेटिव नहीं होगा, यानी माइनस से बच जाओगे, यानी पांच नंबर का फायदा होगा। पांच नंबर का कैसे, खुद गुना भाग कर लेना कैसे। अब क्या करेंगे, अगला देखो, ये दोनों सवाल तो तुझे होमवर्क दिया गया है नहीं, हैंड रिटन नोट्स में भी होमवर्क से ही मेंशन है, तो क्या कहते हो, होमवर्क रहने दिया जाए? यस, तो ये दोनों सवाल खुद से ट्राई करो। यस, अब ये सवाल सीट में तो 23 करके लिखा हुआ है, नंबरिंग में थोड़ा सा दिक्कत हो गया है, क्या करोगे, 21 दे दिया हूं, टेंशन नहीं लेने का। क्या कह रहा है सवाल में, ये particle moves in X Y plane. X Y plane समझते हो, समझो ठीक से। ये अगर एक्स एक्सिस है और ये अगर वाई एक्सिस है तो ये कोई पॉइंट है पी, और पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट है एक्स वाई, और ये है मेरा ओ, ये हुआ मेरा आर, इसी को बोलते हैं पोजीशन वेक्टर। और आर के बारे में पता है ना, लिखा जाएगा एक्स आई, पता है कि नहीं, वाई जे, इसमें आई लगा दोगे, इसमें जे, क्यों, क्योंकि ये है मेरा एक्स, ये है मेरा एक्स और ये है मेरा वाई, तो ये हुआ एक्स आई और ये हुआ वाई जे। समझ में आया बात? Find V and A. R का मान अगर मुझे पता है टी स्क्वायर आई, सीट में तो three T minus one J है, यानी यहां जो है ना आर के जगह, आर के जगह है टी स्क्वायर आई और three T minus one into J है, थोड़ा करेक्शन कर लोगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा three T minus one into J हो जाएगा। तो v बराबर जानते हो क्या होता है, v बराबर होता है डी आर बटा डी टी। क्या होता है v बराबर? डी आर बटा डी टी। बहुत बढ़िया, इसको डिफ्रेंशिएट करने आता है, टी स्क्वायर करो तो टू टी हो जाएगा, आई रह जाएगा। बहुत बढ़िया, इसको करोगे तो क्या होगा, थ्री तो बाहर आया, टी का डिफ्रेंशिएशन वन होगा, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो होगा, ये हो जाएगा जे। ये हो गया मेरा v।
हम्म, और बोल रहा था कि v का मान t बराबर वन सेकेंड पर निकाल दो, v का मान t बराबर वन सेकेंड पर, v का मान t बराबर वन सेकेंड पर कितना होगा, t बराबर वन डाल दो तो हो जाएगा टू आई प्लस थ्री जे। ये हुआ वेलोसिटी, समझा? V आया अभी, अब लाएंगे a, तो तुमको पता है कि a बराबर होता है क्या होता है, dv बटा dt होता है। यस यस, ये मेरा भी है, ये नहीं, ये तो t बराबर वन सेकेंड पर का है, टाइम t पर का जो रहेगा ना उसको डिफ्रेंशिएट करोगे, तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो कितना होगा, टू टी, टी का हो जाएगा one, two I, two I, T का वन होगा, टी को डिफ्रेंशिएट करोगे तो वन, डिफ्रेंशिएशन में दिक्कत है तो क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन का वीडियो लेक्चर देख लोगे, इसे तुमको आता होगा, है ना। अब प्लस इसको डिफ्रेंशिएट करोगे कितना होगा, जीरो, जीरो जे। एक और चीज पूछ रहा था, दोनों हो गया। अब पूछ रहा है ए का मान t बराबर वन पर क्या होगा। अब देखो, नहीं कहता हम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या, तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे, गाना सुने हो कि नहीं। अब देखो इसमें t है ही नहीं, तो t का क्या ये साथ देगा, साथ नहीं देगा ना, t तो है ही नहीं ना, तो a का मान t बराबर वन पर भी यही रहेगा, t इसको साथ नहीं दे रहा है, है ही नहीं t इसमें, t से इंडिपेंडेंट है, एक्सेलरेशन को बोलेंगे कांस्टेंट है यहां पर, सही है। स्पीड पूछ रहा है, स्पीड याद रहे, स्पीड बराबर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, स्पीड बोले तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, वेलोसिटी कहां है, यहां पर टू टी, तो टू टी का स्क्वायर plus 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 three square, ये हो गया मेरा स्पीड। बम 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 हो गया कि नहीं, मतलब समझ में आया कि नहीं, फील तो आ ही गया। आर दिया रहेगा, भी पूछेगा, D R by D T कर देंगे, ए पूछेगा, D V by D T कर देंगे। अब इसमें हम लोग हो गए हैं जबरदस्त। अगला देखो, अगला बहुत मजा आने वाला है तुमको। 22 नंबर ये सब सवाल तुम्हारे लिए तो दाएं बाएं हाथ का खेल हो गया होगा। भी दिया हुआ है, बोल रहा है ये निकालो, भी दिया हुआ है और क्या बोल रहा है ये निकालो, और वो टी बराबर दो सेकंड पर। मामूली सवाल है। ए बराबर हम जानते हैं dv बटा dt। देखो यहां वेक्टर लगाओगे तो यहां भी लगाओगे, यहां नहीं लगाओगे तो यहां नहीं लगाओगे, इसमें नहीं लगा हो तो हम नहीं लगाए। समझ में आया? हम्म, ऐसे स्ट्रेट लाइन में जाता है तो नहीं लगाते हैं प्राय, लगाता तो लगा देते, नहीं लगा है तो छोड़ दिए। क्या होगा बताओ? चार टी माइनस चार अब प्लस जीरो। अब बोल रहा है ए का मान बताओ टी बराबर दो पर। खुद से कर लोगे क्या? वीडियो पॉज करके करो तो कर लोगे ना। टी बराबर दो दो, टी बराबर दो, आठ में से चार गया तो चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। नेक्स्ट, ये सवाल NEET 2017 में पूछा हुआ बाबू। कब पूछा हुआ है? NEET 2017 में। एक बार अपनी ताकत लगा के दिखाओ। यस, are बराबर दिया इतना, एक्स बराबर इतना, वाई बराबर इतना। चाहो तो डायरेक्ट लिख सकते हो, मेथड वन से समझो। आर बराबर एक्स आई वाई जे, सही है नहीं? यानी आर बराबर लिख दो five T minus two T square I, अब प्लस वाई के जगह टेन टी जे। और बोल रहा है एक्सेलरेशन टी बराबर दो पर, पहले तो भी निकाल देते हैं। भी कैसे निकलेगा? D R by D T से भी निकल जाएगा, नहीं तो निकाल दो। यहाँ हो जाएगा फाइव, आइए हो जाएगा फोर टी। डिफ्रेंसिएशन में दिक्कत नहीं आना चाहिए, है कि नहीं? अब प्लस टेन टी यानी टेन जे। अब ए निकालेंगे, ए बराबर डी वी बटे डी टी, ए बराबर डी वी बटे D T, zero minus four T का हो गया वन, आई इसका हो गया जीरो लड्डू, यानी ए बराबर हो गया माइनस जे, यानी ए बराबर क्या हो गया minus, minus four metre, minus four हुआ, डायरेक्शन हो गया आई, यानी माइनस फोर। ये तो हुआ एक मेथड। अब करेंगे दूसरा मेथड, मेथड नंबर टू को भी सोच सकते हो नहीं। अब देखो ए अगर लिखना होगा तो ए में एक्स कंपोनेंट होगा और ए में वाई कंपोनेंट होगा, समझा बात?
तो ए एक्स हमको जानना पड़ेगा, तो एक्स यहाँ दिया हुआ है, एक्स बराबर five t minus two t square. सोचो भी एक्स निकाल देंगे नहीं, डी एक्स बटे डी टी हो जाएगा, हम्म, और ये हो जाएगा फाइव माइनस फोर टी, और ए एक्स निकालेंगे, ए एक्स बराबर डी वी एक्स बटे डी टी। अब समझ में आया, जीरो माइनस फोर, ये तो हुआ एक्स ए एक्स। अब समझा, सवाल आया ए वाई का, वाई दिया हुआ है टेन टी, तो ए वाई से पहले वी वाई निकाल लेते हैं, वी वाई, वी वाई बराबर D Y by D T, और ये हो जाएगा दस। अब निकालेंगे ए वाई, ए वाई बराबर डी वी वाई बटा डी टी, और ये दस को डिफ्रेंशिएट करोगे तो जीरो, तो यानी ए एक्स बराबर माइनस, यानी इसके जगह minus, minus four, minus four I, और इसके जगह जीरो। तो समझ में आ गया ना कि मामला क्या है, मामला क्या है, समझ में आया? यस। अब कितना पढ़ोगे, अब हम लोग मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।